नमस्कार आप देख रहे हैं HBN News क्या कोई अनपढ़ आदिवासी महिला गाउ की मिसाल बन सकती है अगर नहीं तो ऐसा कर दिखाया है रिवा जीले के सेमिरिया श्वेत्री की एक अनपढ़ आदिवासी महिला ने जी हा इस गाउ में डकेत और बदमाश जाने से डरते हैं पुरुस अपना काम करते हैं और गाउ की महिलाए घर की रखवाली करती है इसी को देखते हुए प्रदेश के मुख्य मंतरी ने उन्हें उपादी दी है और सुंदरिया और उनकी टीम को बंदुक के लाइसेंस भी दिये है हाथों में चूड़ी और घुंगट की आड में बंदुक चलाने के गुर सीख रही ये है उत्तप्रदेश की सीमा से सटे मदप्रदेश के रीवा जिले के ककडेडी और मजियार गाउ की महिलाए ये शेत्र दस्य प्रभावित है यहाँ से पुलिस की चौकी भी को सुदूर है ऐसे में डकेतों से निपटने के लिए इन महिलाओं ने अपनी और गाउ के सुरक्षा के लिए बंदुक उठा ली है अब ये तराई शेत्र में डकेतों से निपटने के लिए तैयार हो गई है लगभग 20,500 कीमत की 12 बोर की बंदुकों के लाइसेंस पाने और बंदुक खरिदने में ग्रामिनों को मसकत करनी पड़ती हो पर इन महिलाओं के जजबे को देखते हुए मुख्यमंत्री ने इन्हें लाइसेंस देने में कोई परहेज नहीं हुआ और आसानी से इन्हें बंदुक के लाइसेंस मिल गए और पाच महिलाओं ने बंदुके भी खरिद ली है सुन्दरिया अधिवासी के इस जजबे से गाओं की ज़ादातर महिलाएं उनके साथ जूड़ चुकी है सुन्दरिया और उसकी टीम की महिलाएं गाओं में घुम घुम कर गाओं की रक्षा करती है और गाओं की बाकी महिलाओं को भी जाग रुप कर रही है आत्म रक्षा की चाह और अपने मनोबल के चलते सुन्दरिया और इसकी टीम की महिलाई बंदू खरिदने से भी गुरेज नहीं करती इनके लिए आत्म सम्मान से बढ़कर शायद कुछ और बचा है हौसली बुलंद हो तो मनजिल दूर नहीं यही है सुन्दरिया की काम्यावी का रहस्या सुन्दरिया ने गाउ में अलख जगाने का बीड़ा उठाया और उसकी महनत रंग लाई एक एक करके कारवा बनता गया और लोग उससे जुडते गए बीरो डिपोर्ड, HBN News हिसलिकों सुन्दरिय। वट्प्रोपाङबी तेंह रही थे जो कि उन्हा सिभ आतंग बादी नहीं आँ मैथ दमंग लोग हम खरन धिडरवाद भाम जो कि हम सम महिला मिले के साथ मा उनसे से हम स्मल उत रह की हम प्र और कि सारे समोहगी रहती हैं साथमा असम महिला साथमा हटती है दारू पैसा भाया बान सb yours दारू भाया नहीं भी कहर यह हम महिला सब ठाने है अधि दारू पैसा भी की तो मा कानूनी कारवाहि किये जाए जो कि दमंग लोग डरवावा थे तर दमंगाई के साथ हमों डरवाई थी कि तुम दमंग है तहूं दमंग है तो हम आखी तुम न देखा जो कि हमारे नौ लोगों का बंदूख मिली है ता जंगल छेस से लगा हुआ हमारा गाउं है डकाई देश है ता हम लोग मुखमंतरी जी से मांग की हैं कि हम ही आतीमा की रच्छा की खातिर बंदूख चाहिए जो कि हम अपने पूरुस लोग हमार भाई नहीं रहे पामे घर म ता जब नहीं रहा है ता हम कवनों पर असानी आई ता हम मतलब सामना कैसा की तो यह से की बंदूख के हम लैसंस मांगें मुकमंतरी हम खा लैसंस दें मुकमंतरी दोरा हम खा लैसंस मिला ता हम खा बंदूख हम लोग जाए तो आप गस्त भी करती हैं जाके आप लोग जी पास पास मगाओं हैं जिसे अपन हर रही है, मजियार है, खटहा है, इंगावन मा अजया कड़ेरी है, जो कि इंगावन मा जंगल छेस से लगे हैं, बुसा उल्हा डढ़ा है, इंगावन मा हम लोग पहुंचे इंगे, बंदूख लए करके. पुलीस के, एक ताका राज चलेगा, घंदूम बुस्लिम, साथ चलेगा मुश्किल इस राह में मुस्कान नहीं छोड़ूंगी उचाई की चाह में स्वाभिमान नहीं छोड़ूंगी महुआ विधान सभा शेत्र के दून प्रखंड के अलतरगत विभिन पंचायतों में पिछले तीन सालों से मेडिकल केम्प लगा कर लोगों की सेवा मित्तत पर कोरोना जैसे महामारी को आए हुए पाच महीने हो गए जब शहर के सारे डॉक्टर और हॉस्पिटल बंध है लेकिन इन्होंने इस सेंकट के घड़ी में भी लोगों की सेवा मिल लगे हुए है अपने अस्पताल के माध्यम से पिछले पाच महीनों से कोरोना वाइरस जैसे खतरनाग बिमारी से बचने के लिए लोगों के बीच साबुन, मास्क का बितरन और लोगों के बीच घुम घुम कर इस बिमारी के खिलाफ सजग रहने की सला दी महुआ विधान सभा शेत्र में मेडिकल कैप के दोरान फ्री दवा का वितरन क्यों करी विचार ठीक तो है नितिश कुमार डॉक्टर आस्मा परवीन प्रदेश महासचीव जदियू बिहार श्यभावी विधायक प्रत्याशी महुआ विधान सभा 126 संस्थान मिश्या क्लिनिक प्राइवेट लिमिटेड जोहरी बाजार हाजिपूर वैशाली